तो हैपी सच्रांदी हाई फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माइ चैनल और आज मैंने देखिए इवनिंग में हैर मास्ट ले आता बाल बहुत जड़ रहे हैं मेरे तो अभी यहां पर अच्छे से शैंपू कर्डिशनर अपने बालों में किया है और इवनिंग में अभी मिसर सिंग जस्ट ऑफिस से आये हैं और कुर्मूरा लेकर आये हैं वहारे पास खतम था गूड और तील यह सब था तो अभी में और मम्मी मिलके थोड़ा सा तील गूड और थोड़ा सा लड़ू अदू बनाएंगे करेंगे वह सब आप लोग के साथ शेयर करेंगे तो चलिए बनाना शुरू करते हैं तिया नतील का लड़ू बनाए अपरेट पेंड से में सिख्की हूँ अच्छे से धीनी आज पर भूजेंगे जब ब्राउं हो जाएगा उसको उतार नहीं तो निकालने जाएंगे कि इसके पाद गुल डाली अब इसको दिए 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 पका के चासनी बनाएंगे अब पूरा दिदल जाएगा तब चासनी बनने तयार होगा अब पकराया थोडा वाटिती आएगा अब पकराया थोड़ाओ निरप्ते हैं लोग से सिखी सब यह सब बनाना है, पुरूला का लड़ू, मन्जू अंची से, जाम ऐसे पानी में गूल हो जाए गूल, तब सम्झो चासनी तयार बूली है, हो गया, गूल हो रहा है अभी, इस बाद में थोटा मारना है, यह तो कोई खाई नहीं पाई करें आप थोड़ा करें, हो जाये हो, है है, अब तिन में अधिसको थोड़ा फेट, वो करूंगी, की चिकट ना हो, नर्ची, तली तुरु दिये जासनी बन गई तील में भी गुर डाले जासनी करके आप इसका लड़ू बनाएं इसका फॉफ चासनी त्यार होगे इसमें मिला ली मैं अभी लड़ू बनाऊंगे इसका में इसमें भी थोड़ा शा तील हमने डाल दिया है और इसका भी लट्डू बनाएगे लगा के ये दिखे पानी लगा के ऐसे लट्डू बादेगे लट्डू बनाए बहुत बनता है अँआ कोंजा फेवरेट अहठा है लाई बनाएग तील का मेरे को बहुत पसंद है लड़ू अब पुर्बुरे वाले को भी जल्दी बांदेंगे नहीं तो यह सिम जम जाएगा पटापट अलो अशीर दिमा देखो लाई का लड़ू बन गया अकरांती का लड़ू है ब्राबर में चल लगा के गोर गोर करके अब आप सब्सक्रांती लड़ू बन के त्यार होगा संक्रांती का तो इसको ट्राइ कीजिये आप सब को हैपी संक्रांती लड़ू बन के रेड़ी है तो आप सब्सक्रांती लड़ू बन के लड़ू कर के तरी का देखिये लड़ू बन के लड़ू कर दो दो आप सब्सक्रांती का अप लड़ी के सबजी बनाएंगे और पराथा और थोड़ा सा आलू का पराथा भी बनने वाला है तो लड़ू बनाने के बाद यह सब प्रोसेस में हम लोग कर यह प्रोसेस सफल हुआ मिस्स सिंग कुर्मुरा जो टाइम पे लेकर आये इनको थैंक्यू बोली आओ थैंक्यू गो सब्सक्राइब करेंगे इसके लिए आलू यहां पर बॉल कर लिया अभी इसमें अम्चू पाउडर नमक थोड़ा हरी धनिया डाला है अभी मैंने अब इसमें तोड़ा लाल मेच और पिंच ओफ हल्दी पाउडर और इसमें एक ट्विस्ट एड़ करूंगी मैं आज अभी बताती हों इसको इसे टेस्ट एक डम ज्यादा बढ़ जाएगा इसका इसका स्पेशल ट्विस्ट है किसी को बताना मत यह सीक्रिट है मैंश कर लेंगे अभी इसमें मैंने नमक, खल्दी पाउडर और लाल मेच पाउडर डाल दिया है यह इसर घिंटी भी बन ज़ें आलू का पराठा भी बन रहा है यह मैंश कर देंगे आलू भी ठेस है अभी पता चुलिए पराठा अच्छा ही बने रहा को अटा ले लिया है आते की कटोरी बना ली है और उसकोणि में यह आलू का जो हमारा अभी मिश्रण टेस्टी टेस्टी बनाइं है इस आटे में डाल देंगे अदर है और इसको ऐसे कट्hetरी को पैक कर लेंगे है कि अगा जो यह एक्सरा आता है इसको निखालने ज़रूरी रहता है नहीं तो फट जाता है फिर और जो बाकी का है उसको ऐसे दबा लीजे अभी रूखो ऐसे ऐसे ज़रूरी रहता है थोड़ा सा करना और फिर ऐसे से प्रेस कर लीजे थोड़ा एक्सरा अटा लगा लीजे और बेलन ले लीजे और बेलन से धीरे धीरे बेलीए आलू के गर्मा गरम पराठे मैं एक बार करनाल में गई थी तो वहाँ पे मैंने आलू का पराठा जो खाया है नाश्टे में करनाल में आलू के पराठे पराठे तो पंजाब के फेमस है और वहाँ पे मैंने एक्ट्यूर में पराठी खाना सिखा आलू का घर पे भी मंगे बनाती थी वो भी अच्छा लगता था लेकिन वहां में जाकर जो आज़त पढ़ी है चाय पराटों की तब से जादा अच्छा लगता है अभी देरे देरे मारे पराटे फूल रहे हैं देखिए किसके मों में पानी आ रहा है कमेंट बॉक्स में लिखना पपलों को आलू कम खाना है ना डाइबटीज में तो थूड़ा भिंडी भी बन रहा है उनके लिए सादा भिंडी बन रहा है आलू ने खाएंगे घादा और यह देखे हैं हमारे बिंडी की सब्जी एकदम रेडी है कुरुकुरी बिंडी अधर देखिए दूसरे आला पराटा भी एकदम अच्छा है झाला भी खाएंगे अधर ने खाएंगे वार वार भी एकदम रहा है ताइंक यू नमस्ते नमस्ते तांक यू यह देखिए है रूची के स्पेशल पराथे रात को क्यारा साड़े क्यारा बजे भी आकर खारा रहा है कि अरे कर दो